नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं फूले हुए पेट की गैस से परेशान हैं तो ये ghrelu upay कर देंगे मात्र 60 सेकंड में आपको उससे फ्री। जी हाँ, पेट की गैस से आपको निजात दिलाएंगे मात्र 60 सेकंड यानी कि एक मिनट के अंदर में। पेट फूलना या फिर कहिए ब्लोटिंग की परेशानी जिसमें पेट सूजा हुआ दिखाई देता है, यह कंडीशन काफ़ी असहज होती है जिसमें छोटी आंत के अंदर गैस भर जाती है। पेट फूलना एक संकेत हो सकता है कि खाया गया भोजन ठीक प्रकार से हजम नहीं हुआ है। पेट फूलने की समस्या उन महिलाओं में भी देखी जा सकती है जिन्हें पीरियड्स शुरू होने वाले हों। जी हाँ, इसके अलावा आप चाहें तो पेट फूलने की समस्या से निजात पा सकते हैं। आज हम आपको एक ड्रिंक की रेसिपी शेयर कर रहे हैं आप सभी के साथ, जिसको कि आप यूज करके यह ड्रिंक फूले हुए पेट तथा ब्लॉटेड बेली से निजात पाने के लिए रामबाण उपाय है। यह ड्रिंक आपके शरीर की एक्स्ट्रा कैलोरीज को ख़त्म करेगी और फैट बर्न करने में भी आपकी मदद करेगी। जी हाँ, कभी-कभी भूख न लगना, गलत खान-पान और लापरवाही इत्यादि के कारण पेट में दूषित वायु इकट्ठी हो जाती है जो अध्यमान या आफरा को पैदा करती है। इसके परिणाम स्वरूप पेट की नसों में खिंचाव महसूस होने लगता है। ऐसी अवस्था में मरीज बेचैन हो उठता है, पेट फूलने लगता है। जब यह गैस ऊपर की ओर बढ़ने लगती है तो हृदय पर दबाव बढ़ता है, जिससे घबराहट सी महसूस होती है। यह गैस जब पेट में काफ़ी समय तक रुक जाती है तो पेट में काफ़ी दर्द करती है, जिसे आफरा या पेट में गैस का बनना कहते हैं। पेट की गैस होने के कारणों को आइए जान लेते हैं। अध्यमान यानी कि आफरा यानी पेट में गैस का बनना, वायु के इकट्ठा होने से पेट के फूलने के कारण पेट में कब्ज पैदा हो जाती है। कब्ज के कारण जब आंतों में मल एकत्रित यानी कि इकट्ठा होता है तो मल के सड़ने से दूषित वायु गैस की उत्पत्ति होती है। दूषित वायु को जब कहीं से निकलने का रास्ता नहीं मिलता है तो उस दूषित वायु से पेट फूलने लगता है। इससे अग्निमांद यानी कि भूख का न लगना, अपच और अतिसार यानी कि दस्त इत्यादि रोग उत्पन्न हो जाते हैं। चिकित्सकों के अनुसार अधिक मात्रा में भोजन करने, बाजारों में अधिक तेल मिर्च गर्म मसाले का सेवन करने से, जो कि बाजारू भोजन में सबसे ज़्यादा होता है, इस क्रिया की विकृति के साथ अध्यमान की बढ़ोतरी होती रहती है। कसैली, कड़वी, तीखी और रुक्ष यानी कि सूखा वस्तुओं को खाने से खेद यानी कि दुख, अत्यंत ठंडे पदार्थों का सेवन, मल मूत्र के प्रेशर के रोकने से चिंता, भय यानी कि डर, अधिक रक्तचाप, हाई ब्लड प्रेशर से मांस क्षीण, अधिक उल्टी और दस्त के कारण आफरा हो जाता है। आम दोष और वृद्धावस्था से व्यक्तियों की नसों में वायु भर करके दोषों को बढ़ाकर शरीर के अंगों को जकड़कर दर्द पैदा हो जाने से यह विकार उत्पन्न हो जाता है। वृद्ध लोगों में ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है ये।
पेट की गैस यानी कि आफरा होने के लक्षणों को जान लीजिए। अध्यमान या वायु के इकट्ठा होने से पेट में दर्द, जी मिचलाना, श्वास लेने में कष्ट के साथ ही रोगी को बहुत घबराहट होती है, छाती में जलन होती है। दूषित वायु जब ऊपर की ओर चढ़ती है तो सिर में दर्द होने लगता है, रोगी को चक्कर आने लगते हैं। जब तक रोगी को डकार नहीं आती या मल द्वार से वायु नहीं निकलती है तब तक रोगी को बेचैनी और पेट में दर्द होता रहता है। इसीलिए आइए आज हम आप सभी के लिए इसके लिए उपाय बताते हैं। इसके लिए जो ज़रूरी सामग्री आपको चाहिए होगी नोट कर लीजिए। दो लीटर पानी चाहिए होगा आपको, बारह छोटी पुदीने की पत्तियाँ चाहिए होंगी, एक स्टेप्स ताज़ा कद्दूकस किया हुआ अदरक चाहिए होगा, एक कटा हुआ नींबू और एक छिला हुआ और कटा हुआ खीरा चाहिए होगा। जी हाँ, सेसी ड्रिंक को बनाने की अब विधि जान लीजिए। मैंने जो भी सामग्रियाँ बताई इन सभी को एक साथ मिक्स कीजिए और आपकी ड्रिंक सेवन करने के लिए तैयार हो जाएगा। सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और पानी में आपको घोल लेना है। जी हाँ, इसके बाद दिन में आठ से दस ग्लास इस ड्रिंक का सेवन करना है और आपकी ब्लोटेड बेली की समस्या कुछ ही सेकंड में छूमंतर हो सकती है इससे। इसके साथ साथ ही आपके पेट के गैस की समस्या और दर्द तो जाएगा ही, आपका वजन भी कम होगा। पेट की गैस के लिए कुछ अन्य उपायों को भी आइए जान लेते हैं। सौंठ, सौंठ का चूर्ण तीन ग्राम और अरंड का तेल आठ ग्राम सेवन करने से कब्ज के कारण होने वाला अध्यमान ठीक हो जाता है। सौंठ का चूर्ण लगभग एक ग्राम का चौथा भाग से लगभग एक ग्राम भाग में काला नमक मिला करके सुबह और शाम लेने से लाभ होता है। पुदीना, पुदीना के पाँच मिलीलीटर रस में थोड़ा सा सेंधा नमक मिला करके सेवन करने से अध्यमान ठीक हो जाता है। पुदीने के पत्तों का शरबत बना करके पीने से आफरा में लाभ होता है। अदरक, जी हाँ, अदरक तीन ग्राम दस ग्राम पीसे हुए गुड़ के साथ सेवन करने से अध्यमान यानी कि आफरा गैस समाप्त हो जाता है। लहसुन, लहसुन का पीसा हुआ मिश्रण लगभग एक ग्राम का चौथा भाग को घी के साथ सेवन करने से पेट में बनी हुई गैस बाहर निकल जाती है। सौंफ, सौंफ 25 ग्राम को 500 मिलीलीटर पानी में उबालें। जब 100 मिलीलीटर पानी बच जाए तब सेंधा नमक एवं काला नमक दो-दो ग्राम मिला करके रख लें। फिर इस काढ़े को छान करके पीने से अध्यमान नष्ट हो जाता है। सौंफ को कूट कर चूर्ण बना करके रख लें। 5 ग्राम चूर्ण हल्के गर्म पानी के साथ सेवन करने से जल्दी पेट का फूलना नष्ट हो जाता है। सौंफ का काढ़ा बना करके बस्ती यानी कि एक क्रिया जिसमें गुदा मार्ग से पानी डालते हैं देने से गैस में लाभ होता है। जायफल, जायफल का चूर्ण, सोंठ का चूर्ण और जीरे को पीसकर बारीक पाउडर बना लें। इस बने हुए पाउडर को भोजन करने से पहले पानी के साथ लेने से अध्यमान यानी कि आफरा गैस को पैदा होने से रोक देती है ये। बैंगन, बैंगन को अंगारों पर सेक करके उसमें सज्जी खार मिला करके पेट पर बांधने से पेट में आपके गैस भर गया हो तो वह दूर हो जाता है। बैंगन की सब्जी में ताज़े लहसुन और हींग का छौंक लगा करके खाने से अध्यमान होने से रोका जा सकता है। पीपल पीपल का चूर्ण तीन ग्राम, सेंधा नमक एक ग्राम को मिलाकर 150 मिलीलीटर छाछ यानी कि मट्ठे में आपको मिला करके पीना है। इससे गैस बाहर निकल, जो कि बार बार बता रहा हूँ मैं, अध्यमान, आफरा और गैस एक ही बात है, समाप्त हो जाती है। तीन पीपल को पीस करके इतने ही काले नमक में मिला करके गर्म पानी से सुबह शाम खाने से आधे घंटे बाद फंकी लेने से पेट की गैस बाहर निकल जाएगी। इलायची, जी हाँ, इलायची आंवले का रस या चूर्ण में भुनी हुई हींग लगभग एक ग्राम का चौथा भाग और थोड़ा सा नींबू का रस एक साथ मिला करके सेवन करें, इससे गैस दर्द और आफरा मिट जाता है। इसके अलावा आखिरी प्रयोग है लौंग। जी हाँ, तीन ग्राम लौंग को 200 ग्राम चीनी में उबाल लें, फिर छान करके इस पानी को पीने से आफरा दूर होता है। लगभग एक ग्राम का चौथा भाग लौंग को पीस करके गर्म पानी से छान लें, इसे सुबह शाम रोजाना पीने से आफरा में लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, तो आफरा को यानी कि गैस को मिटाने के लिए ये थी होममेड रेमेडी जो कि आसानी से आपके आसपास मिल जाएंगी और आपके लिए बेहद कारगर साबित होंगी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।